प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, जैसा कि आपको पता है कि Bihar LRC का जो वैकेंसीज निकाला गया था, जिसमें अलग अलग पोस्ट निकाला गए थे, एल, मतलब DLRS के नाम से, और जिसमें अमीन, कानूनगो, क्लर्क, ASO, स्पेशल सर्वे के नाम से। तो यहाँ पे एक स्टूडेंट का comment है, है ना, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है 26 दिसंबर से होने वाली है और आपका जो है रिज़ल्ट 19 दिसंबर को जो है जारी किया गया था। तो यहाँ पे बोला गया है कि सर एक ईयर के में हटा दिया जाएगा क्या? तो देखो डियर, ऐसा कहीं पे भी नहीं होता है, है ना, कि एक साल के बाद आपको हटा दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। ठीक है, अगर आप गलत काम करते हुए पकड़े जाते हैं, है ना, इलीगल काम करते हुए पकड़े जाते हैं, अनएथिकल काम करते हुए पकड़े जाते हैं, तो उस कंडीशन में आपको जो है हटाया जाएगा, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है, कोई नहीं आपको हटा सकता है। अगला सवाल यहाँ पे है कि सर मेरा यूआर रैंक जो है 3885 है, जॉब मिल जाएगा क्या? तो देखो, अगर आप अदर स्टेट के हो, है ना, अदर स्टेट के हो तो थोड़ा उम्मीद कम रखो, है ना, अदर स्टेट के हो तो थोड़ा उम्मीद कम रखो। बट अगर आप बिहार में हो और आपका कुछ ना कुछ कैटेगरी भी है तो आपका आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगला सवाल यहाँ पे है कि सर फॉर्म फिलअप कर, किए थे तो पासिंग ईयर 2019 होना चाहिए था, लेकिन फॉर्म में 2018 डला गया है, दिक्कत होगा सर? देखो, अगर ऐसा था तो ये चीज़ आपको पहले ही सुधार करवानी चाहिए थी, ठीक है। अब लास्ट टाइम में आप पछता रहे हो तो देखो डेफिनेटली प्रॉब्लम तो करेगा ही कि 2019 की जगह पे 2018, लेकिन अब ये पूरा का पूरा डिपेंड करता है कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। ये डिपेंड करता है जो वहाँ पे वेरीफाइंग ऑफिसर्स हैं वो किस बिहाफ पे कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि आपका दिक्कत करेंगे ही करेंगे, क्योंकि आप इतना बड़ा गलती कैसे कर सकते हैं, है ना। और आपको एक बार नहीं, दो दो बार जबकि आपको मौका जो है इससे रिलेटेड दिया जाता है कि आप जो है अपना सुधार करवा सकते हैं, एडिटिंग करवा सकते हैं, फिर भी आपने जो है अपने आप को रिस्पॉन्सिबल नहीं समझे तो डेफिनेटली दिक्कत हो सकता है। ओके, बाकी जो भी डाउट्स होंगे आप comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you.